मैच जो खेला गया वो खेला गया Mumbai Indians versus Rajasthan Royals. ये मैच खेला गया मुंबई के WANKEHDE, आइकॉनिक एक ग्राउंड है, काफी अच्छा ग्राउंड है। मुंबई इंडियंस की परफॉर्मेंस काफी ज्यादा खराब। परफॉर्मेंस पे बात पे आएंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे टॉस पे। टॉस पे जब संजय मांजरेकर थे दोनों कप्तानों के साथ, Hardik pandya, संजू सैमसन, उन्हें ये चीज कहनी पड़ी WANKEHDE क्राउड को कि लेडीज एंड जेंटलमैन बिहेव। उसके बाद भी हार्दिक के लिए बूज हमें टॉस पे सुनने को मिले, पर जब मैच स्टार्ट हुआ तो वहां से मुंबई इंडियंस के लिए परिस्थिति और टफ होती गई, जब होम क्राउड के आगे उनके तीन बैटर्स गोल्डन डक पे आउट हुए, जहां पे नमन धीर का खाता नहीं खुला, Rohit Sharma का भी खाता नहीं खुला और डेवाल्ड ब्रेविस का भी जो है पहली बॉल डक वहां पे हमें देखने को मिला। अब थोड़ी सी रेजिलियंस जो है तिलक वर्मा और Hardik pandya ने दिखाई, जहां पे अच्छी बल्लेबाजी जो है उन दोनों बल्लेबाजों ने की, लेकिन वो इतनी ज्यादा उनकी मदद नहीं हुई उसके बाद भी, क्योंकि मुंबई इंडियंस जो है 130 से भी नीचे रन सामान्य स्कोर बनाकर ऑल आउट हो गई। और जिस तरीके की बल्लेबाजी मुंबई की तरफ से अभी तक इस टूर्नामेंट में हुई है वो शायद थोड़ा सा आप सरप्राइजिंग कह सकते हैं, क्योंकि जो हैदराबाद के खिलाफ मैच था दूसरा मुकाबला उनका, वहां तो बहुत ही बड़ा लक्ष्य था, तो वहां पे आप बैटर्स को उन्होंने पूरा एफर्ट दिया, फिर भी 278 इज नॉट चेजेबल। वहां पे भी हार्दिक की तरफ से अगर थोड़ा एफर्ट होता तो शायद मुंबई क्लोज जाती। और पहले मुकाबले में गुजरात के खिलाफ भी एवरेज परफॉर्मेंस थी, और अब तीसरा जो मुकाबला है राजस्थान के खिलाफ होम क्राउड के आगे, वहां पे भी मुंबई इंडियंस एक बार फिर से फेल होती नजर आई है। अब मुंबई इंडियंस यार पांच टाइम, पांच बार ipl जीते हैं, इतनी ज्यादा रिच हिस्ट्री है Cricket की, काफी अच्छा कल्चर है, काफी इन्वेस्टमेंट है, काफी ज्यादा अच्छा स्काउटिंग ग्रुप है, तो ऐसा हो क्यों रहा है? हो रहा है क्योंकि जो लीडरशिप में चेंज आया है, वो खेलने का तरीका बदला, और दूसरा ड्रेसिंग रूम जो है वो अभी भी थोड़ा सा बिटर के साथ आप कहें, थोड़ी सी सोरनेस वहां पे है, जहाँ पे कप्तानी का जो ट्रांजिशन हुआ बहुत नेगेटिविटी से हुआ, और वो किसी भी क्रिकेटिंग एनवायरनमेंट के लिए सही नहीं है, क्योंकि ड्रेसिंग रूम में जब वो स्क्वाड होता है 26 लोगों का एक साथ, उन सबको अच्छा फील करना पड़ेगा, लेकिन जब आपस में ही थोड़ी सी आप कहेंगे कि थोड़ा सा एक रिफ्ट कह ले या फिर जो एक डिफरेंसेस बन चुके हैं वो कह ले, वो चीज़ देखने के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। भले ही Rohit Sharma ऑन फील्ड काफी ज्यादा अच्छे तरीके से नजर आ रहे हैं, हार्दिक की मदद भी कर रहे हैं, हार्दिक उनसे बात भी कर रहे हैं, हग्स भी हो रहे हैं, लेकिन हमें सबको पता है कि ग्राउंड रियलिटी क्या है और किस तरीके से चीजें हुई हैं। अब सबसे पहले बात करते हैं बैटिंग परफॉर्मेंस की, क्योंकि Rohit Sharma का जो परफॉर्मेंस है टी ट्वेंटी Cricket में, अगर आप ipl की बात करेंगे तो काफी ज्यादा एवरेज है उनके स्टैंडर्ड से। टी ट्वेंटी Cricket में बात नहीं करेंगे क्योंकि इंटरनेशनल में उनके नाम 500 और काफी आउटस्टैंडिंग बैटिंग है इंटरनेशनल Cricket में, लेकिन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले Rohit Sharma का बड़े रन बनाना बहुत जरूरी है। हमने देखा है पिछले साल 2023 से उनके 40-45 बहुत अच्छे आए हैं, हंड्रेड्स भी उन्होंने टेस्ट Cricket में बनाए हैं, लेकिन जो एक बड़ी नॉक है टी ट्वेंटी Cricket में, T twenty world cup around the corner, उसकी सबसे ज्यादा जरूरत है। मैं आपको एक स्टैट बताता हूँ, साल 2016 से Rohit Sharma ने जो भी टी ट्वेंटी टूर्नामेंट खेले हैं, यानी कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 3 और सारे ipl, अभी तक उन्होंने टोटल 130 पारियां खेली हैं। उन 130 पारियों में Rohit Sharma का हर 5 इनिंग में एक डक हमें देखने को मिला, और ipl में मोस्ट डक्स एक खिलाड़ी के नाम है वो है Rohit Sharma, जिनके जो है आज 17 डक्स हो चुके हैं ipl हिस्ट्री में। तो शायद एक अनलाइकली रिकॉर्ड है Rohit Sharma जैसे बल्लेबाज के लिए, क्योंकि द हिटमैन के नाम से जाने जाते हैं, सिक्स हिटिंग एबिलिटी, सबसे best timer of the ball, लेकिन टी ट्वेंटी Cricket में थोड़े से फीके दिखे हैं रोहित। अब बात करेंगे सूर्य कुमार यादव, उनके पास पहले से अवेलेबल नहीं है। मुंबई इंडियंस की अगर मैं बैटिंग की बात करूं, क्योंकि नमन धीर को प्रमोट करना पड़ रहा है ऊपर। डेवाल्ड ब्रेविस का जो फॉर्म था 2022-23 में वैसा वो अभी तक नहीं दिखे हैं और Hardik pandya अभी सेटल पूरी तरह से नहीं हुए। आज भी उन्होंने अच्छी पारी खेली चौंतीस रन की इक्कीस गेंदों में, लेकिन चौंतीस पैंतीस रन आपको बड़े टोटल तक नहीं ले जा पाएंगे अगर आप एक एंड से अगर अच्छी बल्लेबाजी नहीं हो रही है। तिलक वर्मा एक ऐसा खिलाड़ी है जो लगातार इनके लिए अच्छा कर रहा है, लेकिन एक बल्लेबाज आपको कभी भी नहीं जिता पाएगा और इसी वजह से Rohit Sharma की बड़ी पारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मुंबई इंडियंस के लिए। लेकिन ये परफॉर्मेंस ऐसा क्यों है? शायद आप कह सकते हैं Hardik pandya, क्योंकि जब से Hardik pandya की कप्तानी आई है मुंबई इंडियंस मुंबई इंडियंस की तरह नहीं खेली है। मुंबई इंडियंस के खेलने की तरह का मतलब है फाइव टाइम ipl चैंपियन, वो कॉन्फिडेंस उनके अंदर हमेशा दिखता था जब भी Rohit Sharma की कप्तानी में मुंबई खेलने उतरी। वो टॉस पे आप बात करें, पांच मैच हारने के बाद भी उन्होंने टूर्नामेंट में क्वालिफाई किया है, लेकिन इस टीम में वो बात नजर नहीं आ रही है। अब आप कप्तानी का ही डिफरेंस कहेंगे, क्योंकि Rohit Sharma का जो एक तरीका है वो हमें पता है कि जिस तरीके से वो गेम को आगे लेके चलते हैं, काफी काम कंपोज रहते हैं, टफ सिचुएशंस में भी वो मैच जिताना जानते हैं। हार्दिक ने भले ही एक ipl जीता है, लेकिन Rohit Sharma के कंपैरिजन में उनकी कप्तानी आसपास भी नहीं है। अब मुंबई इंडियंस के फैंस तो भाई काफी ज्यादा हताश हैं, काफी ज्यादा निराश हैं कि यार ऐसी परफॉर्मेंस लगातार नए कप्तान के अंदर। पहले तो ये चीज डाइजेस्ट करनी मुश्किल थी कि नए कप्तान आएंगे, चलो कोई बात नहीं, फैंस ने थोड़ा दिल बड़ा किया, कोई बात नहीं भाई रोहित एज प्लेयर खेलेंगे, लेकिन परफॉर्मेंस तो आपको रोहित के लेवल की नहीं मिल रही है जैसी रोहित की कप्तानी में मिलती थी। अब ये चैलेंज रहेगा मुंबई इंडियंस के लिए, मुंबई इंडियन मैनेजमेंट के लिए। अब देखते हैं आने वाले मुकाबले में मुंबई कैसा करती है और क्या Hardik pandya जो है इस चैलेंज से पार आ पाते हैं। आपका क्या राय है मुंबई इंडियंस को लेकर, आप हमें कमेंट में बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके साथ एक और मिड इनिंग्स वीडियो में जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर।